Hi everyone, welcome back to this fresh video, काफी अच्छा सपोर्ट कर रहा है और खुद के लिए भी पढ़ाई कर रहे हो, मेरा जो भी feedback है और valuable suggestion है, आप सभी लोग उसको follow कर रहे हो, मुझे अच्छा लग रहा है, क्योंकि हम लोग practical steps पर बात करते हैं, one day revision strategy भी आपको बता दिया था कैसे क्या करना है, आज के इस video में हम बात करेंगे कि, what are the mistakes to avoid in compartment exam, बहुत बार बहुत सारे students same mistake को repeat करते हैं, जिस वज़े से वो pass नहीं उपाते हैं, या फिर जो कहावत है कि खुद के पैर पे को लाड़ी मारना, तो वही चीज होता है, कि आप जान भूज कर ऐसा कुछ गलती करते हो, जो कि आपको backbite करते हैं, वैसे गलती मत करना, पहला गलती, जो बहुत कम students करते हैं, बट करते हैं, और mind में उनका अभी वी चल रहा है, exam paper में पैसा रख के आ जाना, क्या करते हैं, copy लिखते हैं, और लगता है कि नहीं अभी pass नही आदो, आपको पता नहीं होगा, बट ये एक criminal offense है, ये bribe के अंडर आता है, और आप openly bribe कर रहो, answer sheet में आपका roll number वगेरा नाम सब होगा, वहाँ पे details आपका सारा आजाएगा, और कल को वो लोग चाहें, तो आपके against complaint file कर सकते हैं, तो please गलती से भी ये mistake मत करना, मैं बार- request करूँगा सभी को, second mistake ये है, कि जल्द बाजी में question को गलत पढ़ना, this is another important point which you should consider, जल्द बाजी में यार, not true दिया होगा, तो अब कौन सा true है, वो करके आ जाते हो, generally not वाला जो word होता है, वो miss कर देते हैं students, not false, मतलब true होता है, तो वो जो not वाला चीज है, या फिर question को मतल instructions given होता है, generally not, one word होता है, काफी लोग sentence में लिखके आ जाते है, one sentence में लिखो बोलता है, तो one word लिखके आ जाते है, question के instructions को carefully पढ़ो, ताकि आपका mistake ना हो, और इससे आपका time तो बचेगा, plus जादा marks मिलेंगे, second thing, ये जो mistake है, ये भी common mistake है, कि section को इधर उदर करके लिखना answer writing tips में भी आपको बता है था, यहाँ पे भी मैं दुबारा इसलिए बता रहो, क्योंकि students लोग ये mistake करते हैं, कोई एक section से शुरू कर रहो, तो उसी section को complete करो, तब जाके आप दूसरा section attend करना, mixed section करोगे इस section से, एक question, दूसरे section से, एक question ऐसे करते-करते, evaluator irritate हो जाएगा, this is another mistake, मैं ज्यादा लंबा वीडियोस अभी नहीं बनाऊँगा, छोटे-छोटे वीडियोस बनाऊँगा, कल सुभे आप सभी के लिए, एक motivational वीडियो बनेगा, उस motivational वीडियो में, आप सभी को मैं motivate करूँगा, कि exam hall में क्या कुछ करना है, कैसे करना है, और एक चीज है, mistake in the exam hall में अगर बात करें, आपका सारा समान खुझ से लेके जाओ, इधर उधर से किसी और से मांगना मत, क्योंकि हो सकता है, कोई invigilator अच्छा नहीं हो, उसका mood खराब हो, आपको फिर से malpractice की जरीए से, मतलब आपके paper में लिख ले malpractice, तो फिर आप exam दे नहीं सकते हो, त अगर exam hall में, exam center में cheating हो सकता है, क्या, cheating का खयाल क्यों आ रहा है, अगर आपने महनत करके 2 महीने preparation किया है, तो time sufficient था, मैं कोई excuse नहीं सुनागा, और नहीं कोई सिनेगा, इस बार अगर कोई excuse देता है, ऐसा time कम था, फलाना डिकाना, जो भी explanation है, nobody is going to listen you, not even me, अगर आप दू sufficient time था, आप लोग भी मानते हो ना time sufficient था, comment में बताना, yes sir, time बिलकुल sufficient था, और इतने time में तो हम repair करीज सकते हैं, okay, these are few things, और exam hall में पानी bottle ले सकते हो, अच्छे से decent way में बैठना, इधर उधर सर मत हिलाना, कि किसी से pencil मांग रहे हो, किसी से extra pen मांग रहे हो, सब कुछ खु to avoid में ये भी आएगा, कि सामान भूलना मत, ऐसे नहीं, काफी बार होता है, sir, एक student message गया था, sir, last time क्या हुआ, मैं घर से निकल गया, और यह funny incident लगता है, but funny है नहीं, actual में career में आपका problem आ जाते है, सोचो, पूरा तयार किया, वो मेरा ही student था, तयार गया, मैं उसको बोला, बार-बार भूला कि, सबको बोला था, ऐसे वीडियो में, कि सारा सामान लेके जाना, टाइम ले जाना, और तो वो सोचा, हाँ, ठीक है, इतने देर में तो मैं ट्राइवल कर लूँगा, तो वो घर से आधे दूर निकल गया, तब realize हुआ कि उसने अपने geometry box लिया नहीं, mathematics क एक्जाम है, सोचो, geometry box नहीं लेगा, तो क्या करेगा, वो उसको draw करना होता है, line वगेरा, pencil चाहिए, sharpener चाहिए, कुछ गलत हो जाते है, eraser चाहिए, और किसी दूसरों से मांगो, तो फिर exam hall के बीच में, malpractice होगा, भले आप scale ही क्यों ना मांग रहे हो, ruler मांगो, pencil मांगो, but invigilator, उसको malpractice consider कर सकते हैं, वो सोचेंगे कि आप answer पूछ रहे हो, क्योंकि अगल बगल तो same subject वाले होते हैं, तो फिर क्या हुआ, वो सोचा, मैं किसी से और से मांगो नहीं, घर आया, वो घर वापस आया, फिर जाके पहुंचा, तो late हो गया, वहाँ पे entry नहीं मिला, सो सोचो इस छोटे से mistake के वज़े से उसका एक साल बरबाद हो गया, और अगले साल में जाके exam दिया, मतलब अभीदिया वो पास हो गया, March में exam दिया था, और जो March के board exam का result है, तो compartment 2 हो गया, second attempt of the compartment, सोचो वो कहीं पे admission भी नहीं लिपा है, इस छोटे से mistake के वज़े से, सोच पार हो, funny लग रहा होगा, आयर ऐसे कौन करता है, geometry box भूल जाता है, काफी लोग admit card भूल जाते है, यार, admit card आपको मिला है exam center पे लेके जाने के लिए, तो timely आप घर से निकल जाना, ताकि आप timely वहाँ पे पहुंच जाओ, और सब चीज़ time के मताबिक हो जाए, time के बराबर हो जाए, ओके, इतना ही कहना था मेरे तरफ से इस वीडियो में, these are the mistakes to avoid, यह mistakes को avoid करना, और जान भूच के ऐसे mistake मत करना, यार, पैसे वाला mistake को बता है, मैं exam hall में timely पहुंच ना, और section इधर उदर लिखना, exam hall में किसी और समगना, try to avoid this mistakes, और कुछ mistake है तो आप अपने तरफ से बताना, but try to be disciplined, कुछ भी intentionally गलत step मन लेना, अगर आपको अंदर से लग रहा है कि यह सही है, गलत ऐसे सवाल आ रहे है, किसी से पूछ लो, suppose washroom जाना है, तो पूछ के जाओ, कि मैं I go to washroom, तो फिर वो बोलेंगे कोई और गया है, तो आपको बोलेंगे wait, अगर नहीं गया आपको अलाओ कर देंगे, ओके, ऐसो छोटी-छोटी चीज है, take care of these things, I wish you all the very best, फिर से, और सुबह वाला वीडियो के लिए तयार हो जाओ, सुबह एक वीडियो आएगा, जहां पर motivation रहेगा, और अच्छे से आप लोग तयार ही गया, तो पास भी हो जाओगे, मिलते हैं अगले वीडियो में तब तर keep learning, keep exploring and keep smiling, thank you so much.